हेलो एवरीवन सो आज मैं जा रहा हूँ बेंगलोर। सो बेंगलोर जा रहा हूँ तो मैं अभी न्यू दिल्ली टर्मिनल टू पे जा रहा हूँ। तो यहाँ पे जस्ट अभी एयरपोर्ट रीच करने वाला हूँ। तो मैं इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि टर्मिनल टू पे जो लॉन्च है, उस लॉन्च को एक्सेस करके मैं दिखाऊँगा कैसी फैसिलिटीज़ हैं वगैरह, सारा चीज़ डिटेल में दिखाऊंगा। प्लस इस वीडियोज़ में आपको मैं जनरली बहुत लोगों की क्यूरियोसिटी रहती है कि आखिरकार एयर जो प्लेन होता है उसका वॉशरूम वगैरह कैसा होता है, तो वो भी मैं आपको दिखाऊँगा। तो अभी जस्ट मैं एयरपोर्ट पहुंचने वाला हूं और ये मेरा और ये हमारा बिजनेस ट्रिप है, तो इसी पर्पज़ के लिए मैं जा रहा हूं और मेरे साथ साथ मेरे सारे बिजनेस पार्टनर भी होंगे। टोटल हम लोग चार हैं।
कितनी भीड़, वो भी लॉन्च के लिए।
नहीं दिख रहा नहीं दिख रहा है।
ये भी भूखे आदमी जा रहा है, ये भी भूखा आदमी जा रहा है, ये वहाँ भूखा आदमी जा रहा है। कि दो दिन से खाऊंगा नहीं ताकि लॉन्च में खाऊंगा। लंच डिनर ब्रेकफास्ट है।
टर्मिनल टू का लॉन्च सिक्योरिटी चेक क्रॉस करते ही आपको लेफ्ट साइड में मिल जाएगा, जहां से आप लिफ्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, स्टेयर केस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड जैसे ही आप ऊपर जाएंगे आप देख सकते हैं सामने में काफ़ी ज़्यादा क्राउड है। तो ये है Encalm Lounge. जब मैं लास्ट टाइम विजिट किया था यहाँ पे और भी ज़्यादा क्राउड था, बट this time बहुत कम है because of बहुत सारे credit card में लॉन्च स्पेंड बेस कर दिया है, तो इसी वजह से। एंट्री करते ही हमें जो सबसे चीज़ जो पसंद आया और हम लोग सब इसके ऊपर टूट पड़े, ये कुछ यूनिक टाइप का खीर था, पहले मैंने कभी किसी भी लॉन्च में नहीं खाया था। तो हम लोगों को जो भी चीज़ें पसंद आ रहा था वो हम लोगों ने प्लेट भर के ले लिया। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया हम लोग भूखे थे, सो जोक्स अपार्ट। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे आइटम हैं, कटलरी आपको मिल जाएगा, यहाँ पे आपके फ्रूट्स वगैरह हैं, स्प्राउट्स आप यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पे आपको पास्ता वगैरह मिल जाएगा, कर्ड है, आप राइस ले सकते हैं। यहाँ पे आप चाहें तो नॉनवेज भी यहाँ पे अवेलेबल है, आप चाहें तो चिकन ले सकते हैं और वेज आइटम भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, पल्सेस, पनीर वगैरह सारा चीज़ें आपको मिल जाएगा। तो इसका इस तरह के बहुत सारे आपको अच्छे अच्छे मेन्यूज़ मिल जाएंगे। आप यहाँ पे कॉफ़ी भी ले सकते हैं, तो आपको कॉफ़ी वेंडिंग मशीन भी मिल जाएगा, वो भी मैं आपको आगे दिखाता हूँ कैसे कॉफ़ी वेंडिंग यूज़ करते हैं। एक्चुअली बहुत सारे लोग थे वहाँ पे, जब मैं कॉफ़ी लेने गया तो काफ़ी लोगों को कॉफ़ी वेंडिंग मशीन यूज़ करने नहीं आ रहा था, तो इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं, एक हेल्प ले सकते हैं वहाँ पे जो भी स्टाफ रहेगा, सो वो भी मैं दिखाता हूँ। तो अभी आप जो मेरे पीछे देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्राउड है, बट इनफैक्ट कि पहले से काफ़ी कम क्राउड है। और इस बार जो मैंने लॉन्च एक्सेस के लिए हमने कार्ड यूज़ किया था, मैंने यूज़ किया है I D F C wealth debit card, और मेरे दोस्तों ने यूज़ करा हुआ था टाटा नियो credit Card, और एक ने यूज़ करा था आपका प्रायोरिटी पास। तो इस तरह से हम लोगों ने इस बार लॉन्च एक्सेस करा। यहाँ आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं ये वाटर है, आप चाहे जितनी मर्जी आप ले सकते हैं, इसके लिए पे कुछ भी मना नहीं है, आप जितनी मर्जी उतनी बार आप ले सकते हैं। और हमने देख सकते हैं यहाँ पे मेरा फ्रेंड है, इसने आप चाट मंगाया हुआ है, प्लस इसने कोल्ड ड्रिंक पे लिया हुआ है। एक पॉइंट और बताता हूँ, कोल्ड ड्रिंक आपको हमेशा ओपन करके ही ये लोग देंगे, because वो लोग नहीं चाहते हैं कि आप कोई कैरी करो, यानी यहाँ से लेके आप कहीं चले जाओ। और जो मैंने लिया हुआ है, मैंने कॉफ़ी लिया हुआ है और साथ में मैंने वाटरमेलन लिया हुआ है और कुछ पास्ता लिया हुआ है। अगर आप लॉन्च एक्सेस करना चाहते हैं तो मेरा रिकमेंडेशन है एटलीस्ट आपके पास एक्स्ट्रा वन आवर ज़रूर रखिएगा हैंड में, ताकि लॉन्च कर पाएँ। तो ये देख सकते हैं ये कॉफ़ी वेंडिंग मशीन है, यूज़ करना बहुत ही सिंपल है। ऊपर में जो भी मेन्यूज़ है उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए, एस्प्रेसो लेना है, कैपेचिनो लेना है, एंड कप नीचे रख दीजिए।
And press the button and आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंगली थोड़े मिल्क इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, या आपको you know जो भी आपके हिसाब से थोड़े कस्टमाइजेशन आप कर सकते हैं। तो ये हो गया ऑलमोस्ट रेडी, वेट करिए। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी चीज़ें एड ऑन है, उसके लिए भी ऑप्शंस है। आप चाहें तो शुगर लेने के लिए शुगर ऐड कर सकते हैं। तो टोटली अपॉन कि आप क्या क्या ऐड करना चाहते हैं। एक दो बार आप करेंगे, बहुत ईजी प्रोसेस है। और इसके लिए अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप मद हेल्प ले सकते हैं किसी के भी। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी लोग हैं और पहले के मुकाबले थोड़ा क्राउड कम हुआ है और इससे क्या हुआ कि क्वालिटी जो लॉन्च किया है ना वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गई पहले के मुकाबले। सो ये ओवरऑल जो हमने एक्सपीरियंस किया तो ओवरऑल मैं ये कहूँगा कि हाँ ठीक ठाक लॉन्च है। एक पॉइंट और मैं ऐड करना चाहूँगा कि रिटर्निंग बेंगलोर में जब रिटर्न कर रहा था वहाँ का लॉन्च काफ़ी इससे बहुत बहुत गुना ज़्यादा बेटर है।
भाई लॉन्च एक्सेस का पूरा मज़ा लिया, दबा के खाया है। और इस भाई साहब ने तो तीन दिन का खाना एक दिन में खाया है। तो ऐसे ही चल रहा है हम लोग का। तो हम लोगों ने फास्टिंग करा हुआ था, सोचा था कि आज जितना हो सके उतना हम लोग खाएंगे। तो हमने कॉफ़ी वॉफ़ी ली, लॉन्च कर लिया। अब बेंगलोर की फ़्लाइट है, सो अभी हम लोग चलते हैं।
मेरे सारे फ्रेंड लोग सब मस्ती एंड जॉली मूड में हैं, आप देख ही सकते हैं। तो जो हम लोग बस बहुत मस्ती करते रहते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि आखिरकार प्लेन का जो वॉशरूम है, जिसको लेबोरेटरी ये लोग बोलते हैं, सो ये कैसा है और इसको यूज़ कैसे करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं नैपकिन वगैरह आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा काफ़ी छोटा सा कंजस्टेड सा रहता है, but that is more than enough. And ये आपका सीट है एंड यहाँ पे आपके काफ़ी सारे you know options हैं। जैसे आप यूज़ करोगे तो वो लॉक हो बाहर से दिखाएगा, ऑलरेडी समबडी इज़ यूजिंग, तो वो रेड हो जाएगा, वरना बाहर से आपको ग्रीन दिखेगा वो। सो, अभी यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका हैंड वॉश करने के लिए हैंड वॉश दिया हुआ है यहाँ पे। एंड यहाँ पे एक पकड़ने के लिए ग्रिप वगैरह है जब आप सीट यूज करेंगे। एंड एक बड़ा सा मिरर है। सो ओवरऑल ये कुछ रहता है। हम लोग बैंगलोर एयरपोर्ट रीच कर चुके हैं, यहाँ से डायरेक्ट कैब लेके हम होटल रीच करने वाले हैं। सो रिटर्निंग में बैंगलोर पे मैंने लॉन्ज एक्सेस किया हुआ है, वो बहुत प्रीमियम लॉन्ज है एंड उसका जो फैसिलिटी है इससे कई गुना बेहतर है। इनफैक्ट उस लॉन्च में हम लोगों ने credit Card भी अप्लाई किया हुआ है अमेरिकन एक्सप्रेस का, मेरे मेरे फ्रेंड ने। सो वो भी हमें अप्रूव हो गया, उसके भी अप्लाई करने कैसे हमने अप्लाई किया वो भी दिखा दूंगा। के अलावा हमारे पास थोड़ा बहुत टाइम बचा तो हम आदि योगी जी के पास घूमने चले गए और वहाँ का जो एक्सपीरियंस एंड वाइब था बहुत ही औसम था, मस्त जाइएगा। सो ये है वो कार्ड जो ऑलरेडी हमारे पास रिसीव हो चुका है, तो इसका अनबॉक्सिंग वीडियो भी मैं आगे आपके लिए लेके आऊँगा। सो ओवरऑल ये कुछ था इस वीडियो में। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो बिल्कुल ज़रूर देखिएगा, बिकॉज उसके अंदर मैं आपको जो बेंगलोर का जो प्रीमियम एयरपोर्ट है उसको मैं दिखाऊंगा कि वहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहा।